हाय फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग Biosphere Reserves डिस्कस करेंगे। इंडिया में टोटल 18 Biosphere Reserves हैं जिसको गवर्नमेंट ने रिकॉग्नाइज़ किया है, और ये Biosphere Reserves यूनेस्को का जो एम ए बी प्रोग्राम था, Man and Biosphere Programme, वो जो 1971 में आया था, उसके तहत इंडिया में 11 Biosphere Reserves ऐसे हैं जिसको रिकॉग्नाइज़ किया गया है। ठीक है, तो 18 में से 11 को मैन एंड बायोस्फीयर के तहत यूनेस्को ने रिकॉग्नाइज़ किया है। आज के वीडियो में हम लोग सारे 18 Biosphere Reserves को मैप में देखेंगे कि कहाँ पे है इंडिया में, और याद करने की भी कोशिश करेंगे क्योंकि ये एग्जाम्स के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले बता दूं, मेरा नाम है आकाश और आप देख रहे हैं BackBenchers Guru. अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल SUBSCRIBE कर लो और नोटिफिकेशन का बेल आइकन प्रेस कर लो ऐसे ही एजुकेशनल वीडियोस के लिए। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए सबसे पहले ये समझते हैं कि Biosphere Reserves है क्या। तो Biosphere Reserve एक ऐसा रीजन है जहाँ पे बायोडाइवर्सिटी को प्रोटेक्ट किया जाता है। सबसे सिंपल डेफिनेशन यही है कि बायोडाइवर्सिटी को प्रोटेक्ट किया जाए, ऐसे रीजन को Biosphere Reserve कहते हैं। ये एक बड़ा रीजन होता है और इसका खासियत यह है कि इसमें बायोडाइवर्सिटी प्रोटेक्शन के साथ-साथ सस्टेनेबल डेवलपमेंट और इकोनॉमिक डेवलपमेंट पे भी जोर दिया जाता है। तो बायोडाइवर्सिटी को प्रोटेक्ट भी करना है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट भी करना है, इकोनॉमिक डेवलपमेंट भी करना है with the help of local people. तो इसमें लोकल जो इनहेबिटेट है उस रीजन के, उनको भी प्रोटेक्शन दी जाती है, यानी वहाँ के रहने वाले लोगों को साथ लेके बायोडाइवर्सिटी को प्रोटेक्ट किया जाता है। ये एक इंटरनेशनल डेजिग्नेशन है जो कि यूनेस्को के तहत आता है, United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation, जिसमें large variety of flora, fauna और नेचुरल लैंडस्केप और कल्चरल लैंडस्केप को प्रोटेक्ट किया जाता है। Biosphere Reserve को तीन जोन में बांटा गया है। सबसे अंदर वाले रीजन को कोर जोन बोलते हैं, जो सबसे अंदर में है, जिसको टोटली अनडिस्टर्ब्ड रखा जाता है। वहाँ पे किसी भी तरह की एक्टिविटी की परमिशन नहीं दी जाती है। हाँ, साइंटिफिक वर्क के लिए बहुत लिमिटेड संख्या में परमिशन दी जा सकती है। फिर कोर जोन को जो रीजन प्रोटेक्ट करता है उसको बफर जोन बोलते हैं, बफर जोन। तो बफर जोन में लिमिटेड रिक्रिएशन, लिमिटेड टूरिज्म के परमिशन दिए जा सकते हैं, लेकिन कम संख्या में। ज़्यादा परमिशन यहाँ भी नहीं दी जा सकती है। लिमिटेड अमाउंट ऑफ सेटलमेंट की भी परमिशन यहाँ पे दी जाती है। ग्रेजिंग भी लिमिटेड अमाउंट में करने की परमिशन दी जाती है। जो बफर जोन के बाद वाला रीजन है उसको ट्रांजिशन जोन बोलते हैं, जो सबसे बाहरी रीजन है। ट्रांजिशन जोन में काफ़ी सारी एक्टिविटी की परमिशन दी जाती है, क्योंकि याद होगा मैंने आपको बताया था कि Biosphere Reserve का काम है सस्टेनेबल डेवलपमेंट, इकोनॉमिक डेवलपमेंट करते हुए बायोडाइवर्सिटी को प्रोटेक्ट करना। तो ट्रांजिशन जोन को बहुत सारे परमिशन मिलते हैं। ये बफर जोन को प्रोटेक्ट करता है, बफर जोन कोर जोन को प्रोटेक्ट करता है। तो आइए अब देखते हैं कि टोटल इंडिया में 18 Biosphere Reserves कहाँ कहाँ पे हैं। जो मैं ब्लू से मार्क करूँगा वो एम ए बी के तहत नहीं आता है, नॉट इन एम ए बी, और जो रेड से मैं मार्क करूंगा उनको एम ए बी के तहत रिकॉग्नाइज किया है। तो सबसे पहले कोल्ड डेजर्ट Biosphere Reserve जो कि हिमाचल में है, कोल्ड डेजर्ट Biosphere Reserve, इसका की एनिमल है स्नो लेपर्ड। आपको यहाँ पे स्नो लेपर्ड देखने को मिलेगा। और अगर कोल्ड डेजर्ट की बात करते हैं तो आपको लगेगा ये लद्दाख और लेह वाले रीजन में पड़ेगा, नहीं, ये हिमाचल प्रदेश में है कोल्ड डेजर्ट Biosphere Reserve. अगला है Nanda Devi biosphere reserve. Nanda Devi biosphere reserve Uttarakhand में है। इसको एमएबी के तहत रिकॉग्नाइज किया गया है, इसलिए रेड में बनाया मैंने, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं, इसको 2018 में, इसको 2018 में एमएबी के तहत रिकॉग्नाइज किया गया था। कंचनजंगा Biosphere Reserve जो कि सिक्किम में पड़ता है, तो सिक्किम में कंचनजंगा Biosphere Reserve है, इसको 2018 में एमएबी के तहत रिकॉग्नाइज किया था, जो कि इंपॉर्टेंट है जानना। तो कंचनजंगा में आपको स्नो लेपर्ड भी मिलेगा और रेड पांडा भी देखने को मिलेगा। नेक्स्ट आते हैं अरुणाचल में है दिहांग दिबांग, ठीक है, दिहांग दिबांग Biosphere Reserve, ये आपको अरुणाचल प्रदेश में मिलेगा। नेक्स्ट जो है डिब्रू साइखोवा, न्यूज में अभी काफी चर्चा में था डिब्रू साइखोवा, ठीक है, असम में आपको देखने को मिलेगा। तो डिब्रू साइखोवा बागजन ऑयल स्पिल जो हुआ था अभी, उसके वजह से न्यूज़ में था, और यहाँ पे भी आपको रेड पांडा और गोल्डन लंगूर देखने को मिलेगा। नेक्स्ट आते हैं मानस Biosphere Reserve जो कि असम में ही है, मानस Biosphere Reserve, ठीक है, जो मानस Biosphere Reserve है असम में, वहां पे आपको रेड पांडा देखने को मिलेगा, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं नोकरेक Biosphere Reserve जो कि आपको गारो हिल्स में देखने को मिलेगा। गारो हिल्स में आपको मेघालय में नोकरेक Biosphere Reserve है, नोकरेक, नोकरेक पीक भी है वहाँ का फेमस, तो नोकरेक Biosphere Reserve है। यहाँ पे आपको मेघालय में नोकरेक Biosphere Reserve है, उसमें आपको रेड पांडा देखने के लिए मिलेगा। नेक्स्ट आते हैं सुंदरबन, सुंदरबन Biosphere Reserve, यहाँ तो काफ़ी बड़ा मैंग्रोव रीजन है ये, यहाँ पे आपको रॉयल बंगाल टाइगर देखने को मिलेगा। अगला है सिमलीपाल Biosphere Reserve, सिमलीपाल उड़ीसा में है, सिमलीपाल उड़ीसा में है, यहाँ पे आपको गौर, वाइल्ड एलिफेंट इस तरह के एनिमल देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट है Seshachalam, Seshachalam, Seshachalam biosphere reserve Chittoor district में है, सेसाचलम, सेसाचलम Biosphere Reserve आंध्र प्रदेश में है, चित्तूर डिस्ट्रिक्ट में। अगला है Gulf of Mannar, Gulf of Mannar biosphere reserves एकदम साउथ में है, तो ये आपको गल्फ ऑफ मनार जहाँ पे है, ये Gulf of Mannar biosphere reserve, ये एक मरीन Biosphere Reserve है। यहाँ पे आपको ड्यूगोंग जो कि सी काउ के नाम से भी जाना जाता है आपको देखने को मिलेगा। तो ये गल्फ ऑफ मनार है यहाँ पे, ठीक है, तो ये तमिलनाडु में आता है, यहाँ पे आपको सी काउ या ड्यूगोंग देखने को मिलेगा। अगला है Agasthyamalai, Agasthyamalai biosphere reserve, Agasthyamalai biosphere reserve Kerala Tamil Nadu border पे आपको देखने को मिलेगा। अगस्त्य Malai Biosphere Reserve. यहाँ के इंपॉर्टेंट एनिमल है नीलगिरी ताहिर और एलिफेंट। फिर आते हैं वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये आपको तीन स्टेट के जंक्शन पे मिलेगा, नीलगिरी Biosphere Reserve काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नीलगिरी Biosphere Reserve कर्नाटका, केरला और तमिलनाडु के बॉर्डर पे मिलेगा। इसके अंदर काफ़ी सारे नेशनल पार्क्स भी आते हैं, जैसे कि Nagarhole national park, Bandipur national park. यहाँ के इंपॉर्टेंट एनिमल है नीलगिरी ताहिर तो एक है ही, दूसरा है लायन टेल्ड मकाक। नेक्स्ट आते हैं ये great Rann of Kutch, great Rann of Kutch जो कि गुजरात में है, great Rann of Kutch biosphere reserve. इसमें इंपॉर्टेंट एनिमल है इंडियन वाइल्ड एस, काफ़ी सारे एग्जाम्स में पूछा जाता है, गुजरात में है, इंडिया का सबसे बड़ा Biosphere Reserve है, तो great Rann of Kutch biosphere reserve. फिर एमपी में तीन है, एक तो हिल स्टेशन है पंचमढ़ी, सेंट्रल इंडिया का वेल नोन हिल स्टेशन है पंचमढ़ी Biosphere Reserve. यहाँ पे आपको जायंट स्क्वायरल और फ्लाइंग स्क्वायरल मिलेंगे, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं, ये आपको छत्तीसगढ़ एमपी बॉर्डर पे मिलेगा अचानकमर अमरकंटक, ठीक है, अचानकमर अमरकंटक एमपी छत्तीसगढ़ बॉर्डर पे मिलेगा। और अगला है पन्ना Biosphere Reserve जो कि अपने डायमंड फील्ड्स के लिए फेमस है, डायमंड माइंस के लिए फेमस है पन्ना, पन्ना Biosphere Reserve. यहाँ के इंपॉर्टेंट एनिमल है टाइगर, चीतल, चिंकारा, स्लॉथ बेयर। तो ये एनिमल्स भी आप इंपॉर्टेंट जगहों के इंपॉर्टेंट Biosphere Reserves के याद रखिएगा। और सबसे लास्ट में है great Nicobar biosphere reserve. Great Nicobar Andaman और निकोबार आइलैंड का सबसे southern island great Nicobar island. तो ग्रेट निकोबार Biosphere Reserve में आपको salt water crocodile important animal देखने को मिलेगा। तो ये है टोटल 18 Biosphere Reserve. 18 में से 11 को Man and Biosphere Programme के तहत रिकॉग्नाइज किया गया है। आप अपने स्क्रीन पे वो लिस्ट देखो, ये जो 11 है इनको Man and Biosphere Programme के तहत रिकॉग्नाइज किया गया है, जिसमें कंचनजंगा सबसे लेटेस्ट है और उसको मैंने रेड से लिखा है, और जो ब्लू से बचे सात हैं उनको रिकॉग्नाइज नहीं किया गया है, लेकिन वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो एक बार आप रिवाइज कर लेना फिर से, पॉज करके या फिर रिवाइंड करके। होप करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए चैनल को SUBSCRIBE करें। वीडियो यहाँ तक देख लिया है तो लाइक ज़रूर करें। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए कीप लर्निंग एंड जय हिंद।